नमस्कार दोस्तों जै हिंद वंदे मातरम एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल एक्जाम पर दोस्तों यहाँ पर आज हम लोग बात करेंगे प्रिक्टिकल एक्जाम की और प्रिक्टिकल एक्जाम में आपके कहा कहा से कौन कौन से questions आपसे practical exam पूश सकता है then हम इन लोग पर बात करेंगे कि कहां से आपका कैसा कौन सा question आपको देखने को मिलेगा आपके exam में जब आपका practical होगा तब then उसके बाद में आप लोग जितने भी यहाँ पर जुड़े हुए हैं इस levels आप सभी के पास होगा अगर नहीं है तो टेलिग्राम गूर्प में share किया गया था वहाँ से आप download भी कर सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं डियर्ड इस्पेसल एजुकेशन आईडीडी के जो भी हमारे first year के students हैं इनके लिए यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या चीज़े आपको practical में तयार करके ले जानी है और आप सभी को पता है कि मैंने पहले बता दिया था 24 जून से लेकर के 28 जून के बीच में 28 जून के बीच में आप लोगों का practical exam जो है वो होगा इसकी exact date जो है वो आपको आपका college बताएगा तो भाई हम लोग बात कर लेते हैं आपके practical में क्या क्या आपसे पूछा जा सकेगा उस पर सीधे चलते हम लोग practical की file पर कि भाई कौन कौन से file आपको देखने को मिलेंगी जो आप लोगोंने बनाई होंगी हम लोग उन्हीan file वह पर ही चर्चा करेंगे जैसे कि पहली फाइल आपकी जो बनेगी और यह सभी फाइलों के नाम जितने भी आपने file बनाई है यह भी आपको बताओंगा सभी files के नाम आपको पता होने चाहिए सबसे पहली बात कि आपने कितनी फाइले बनाई, उन फाइलों के नाम क्या है, आपके कोर्स का क्या नाम है, जैसे कि आप लोग डियर्ड फस्ट इयर के हैं, तो हम कहाएंगे भाई, डियर्ड इस्पेसल एजुकेशन, यही बाला बताईएगा, इस्पेसल बीएश्टीसी न को लोग बताईएगा, पता चल जाएगा, उसको कि आप लोग पिर कैसे पड़े हो, डियर्ड इस्पेसल एजुकेशन और इंटलेक्च्वल एंड डिवलप्मेंटल डिस्वेल्टी यानि की आईडीडी, यही अपने कोर्स का नाम आप लोग बताईएगा, इसके अलाबा क चीज़े आप से पूछ सकता है, असिस्मेंट आफ चिल्टन विड डिवलप्मेंटल डिस्वेल्टी इस पहली फाइल ही आपकी, पहली फाइल में आप कर रहे हो, तीन बच्चों पर वर्क और वो तीन बच्चे कौन से हैं, वो आपके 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 इस्पेसिफिक लर्न टूल्स लगाए, वो आपको यहां पर देखने को मिलेंगे कि कौन कौन से आपने असिस्मेंट टूल्स लगाए हैं, और फाइल में जो भी आपने असिस्मेंट टूल्स लगाया है, जैसे कि मानलो एसडी बच्चे के लिए हम कह सकते हैं सुलीन बच्चे के लिए, सुलीन कर लेंगा ऐसे ही अपना aims Modified ये भी आपके Aift बच्चों के लिए जितने भी ये tools आपके इतने दिये गए हैं aims आपका हो गया आपका इशा हो गया किसने विक्सित किया और कब विक्सित किया गया और वहिया इसका पूरा नाम क्या है Kars 2 हो गया किस ने विक्सित किया, कब विक्सित किया और ये पूरा ना तो ये किन बच्चों के लिए ASD बच्चों के लिए तो question यहां से भी कहे देगा ASD बच्चों के लिए जब आप assessment करते हो then आपको also tool use करते हो तो आप mchat भी बता सकते हो इशा भी बता सकते हो aims modified, indt, asd भी बता सकते हो इसके बाद में cars2 भी आप लोग बता सकते हो तो इतने tools जो है ASD बच्चों के लिए हैं किन पर आप लोगों ने जो भी tool अब अपना use किया होगा अपनी file में वो आप लोग याद जरूर कर लेना उसके बारे में या इसके बाद में ID बच्चे का जब हम लोग assessment करते हैं तो कहते हैं ये tools हम लोग प्रियोग करते हैं जैसे आपका बच्चा जब छोटा है तो हम लोग जो मदुरम रायन जो center था acceptance children आपका उपनायन जो early intervention के लिए प्रियोग किया जा था bloom taxonomy हम लोग कह सकते हैं कि भाई जो potas guide थी उसका हम लोग प्रियोग कर लेते थे हम लोग FACP का प्रियोग कर लेते थे हम लोग इसके बाद में अपना जो behavioral assessment skill for intelligent children with mental education जिसको हम लोग basic एमार के नाम से जानते थे लीता पेशा वरिया और वंगटेशन जी नाम भी साब साब सब्सक्राइब कर दिये हैं कि भाई MDPS किसने विक्सित किया दिना आप यहां पर बता होगे पीविलना जी ने और आपका जैचंतरन जी ने सबके नाम भी दिये हैं मैं इसको इरेस करें रहा हूं उसका आप स्क्रीन सॉट ले लिजेगा जिससे आपको यह पता हो जाएगा कि भाई किसने कब बनाया और यह स्क्रीन सॉट तुरंद ले लिजे अगर आपके पास PDF नहीं है देन आप यह स्क्रीन सॉट ले दिजे इसके बाद में SLD वच्चों के लिए जो हम लोग टूर्स का उप्योग करते हैं तो कहते भाई यह अपना जो behavioral checklist for screening the learning disabled जों लोग SNDT क बात करते हैं इसके बाद में हम लोग diagnostic test for learning disability की बात करते हैं देन हम लोग dyslexia assessment test की डाली की बात करते हैं तो यह भी आप लोग screen shot ले नीचाएगा यह आपका क्या था जो आप लोगों ने first अपना file बनाई थी उसका सब detail था यह इसके बाद में आप लोगों ने जो second file बनाई जिसको हम लोग जानते हैं IEP के नाम से कहते हैं individualized education program किन बच्चों पर वही तीन अपने बच्चे यह तीन बच्चे आपको first year में यही तीन बच्चे आपको ध्यान में रखने हैं ठीक हैं तो हम इन पर जो IP हम लोगों ने बनाई थी उसमें हमने कितने sessions लिए आपको किसा 30 sessions लिए 30 session की बात होती है पर तेक बच्चे पर हमने IP बनाई तीन यहां पर हमने IP का चीजों का प्रयोग किया HD बच्चे की ID बच्चे की सभी के जो हमने goals लिए level का assessment हम लोगों ने किया तो इतना हम लोगों को ध्यान रखना था यहां पर हमने control से tools लगाए चाहे वो अपना assessment tools के बारे में आप से पूंचे तो जितने भी अभी assessment tools मैं आपको बता चुका हूँ तो वो सारे assessment tools आपने यहां पर भी लगाए होंगे जैसे यह आप लोग लगाया इसके बाद में IP क्या होती है आप लोगों ने फर्स्ट एर में पेपर दे आप लोग दे चुके हो तो IP क्या है किसलिए निर्माण की जाती है यह सब चीजे थोड़ा पढ़के जाईएगा अच्छे से क्योंकि आप लोग अब पेपर दे चु हाँ दूसरी चीज क्या है जो आपके सब्जेक्ट थे जिनका आप लोगों ने एक्जाम दिया था उनके भी नाम और उनको भी भी भैया पढ़ ली जिएगा खास करकि अपना पहला सब्जेक्ट इंट्रोडेक्शन टू डिसिबल्टी इंट्रोडेक्शन टू और असिस्मेंट वाला पेपर और जहां पर आप लोगों ने आकलन हुआ, मुल्यांकन हुआ, यह सारी चीजे इनको बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा आप लोगों ने तीसरी अपनी फाइल बनाई, तीसरी फाइल जो बनाई, टीलम के यूज के बारे में बताया, आपने आईसिटे के यूज के बारे में बताया, किस प्रकार से आप जब बिच्चे को पढ़ाओगे, ट्रेनिंग दोगे, तब आप कैसे असिस्टिव डिवाइ क्या क्या करवाओगे, वो सारी चीजे आपको यहाँ पर बतानी होंगी, जो आप लोगों ने फाइल में अपनी लिख रखी है, पहले से ही लिख रखा है, इसके बाद में आपने ग्रूप टीचिंग कराई, यानि कि लेसन प्लान बनाए होंगे, लेसन प्लान में सबसे ज लेपिंग क्या है, और आम कहेंगे पुनर बलन क्या है, आपने किन-किन पुनर बलन का यूज किया, बच्चे पर आपने co-curricular activities कितनी की, आपने curricular activities कितनी की, तो ये सारी चीजें आपको पता होना चाहिए, जो जो आपने फाइल में रिलिक रखा है, कितने आपने लेसन प प्लवान किये किन बच्चो पर किये आपको इंगे सर्थ ये तीन प्रकार के Hum को दिये गए थे जिनमें हमने पढ़ाने केलिए उनका TLAM का भी उप्योग किया आइसी सीटी का भी उप्योग किया तक हैते तो सारी सब्सक्राइब आपको कह सकते हैं उनके वारे में भी आपको पता होना चाहिए, अब देख सकते हैं, Learning Disability के बारे में भी यहाँ पर सारी चीज़े दी गई, Functional Academic के बारे में भी दी गई, जो आपका, इसके बाद में आपका, चौती फाइल, जो आप लोग Group Teaching Resource Room Setting, ASD, ID, SLD, तो यहाँ पर भी आप लोगों ने क्या क्या किया इसमें, पाँच स्टुडेंट्स पर आप लोगों ने जब स्पेसिफिक काम किया, 24 लेसन प्लान से यहाँ पर बनाएं, और भाया वही आपके आठाट लेसन प्लान, आठ आपके बनाएं, ASD के लिए, आठ आपके 8-24, 3 आपका हो जाएगा, तो आपका 25 हो जाएगा पूरा, ठीक है, 8-8 आप कर लोगे, और एक का आप ज्यादा कर लोगे, एक 9 बना दोगे, तो देन आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, तो यह आपने 24 लेसन प्लान्स बनाएं, तो आप किसी का भी जिसका आपने एक एक्स्ट्रा बना के रखा है, वो आप बदा सकते हूँ, हाँ, आप से एक्जामनर वहाँ पर भया, जो है, लेसन प्लान को प्रिजंट भी करवा सकता है, कहाएगा भाई, एक लेसन प्लान आप खुद से तयार करके लाओ, और उसको क्या है बच्चों के सामने प्रिजंट करो, तो ये भी आप से करवा सकता है, कि भाई, आप कैसे पढ़ाते थे, कैसे आप बच्चे को सिखाते थे, किन-किन टीलेम का यूज करते थे, कहाँ पर आप लोगों ने पुनरबलन बच्चे को दिया, कहाँ पर आपने प्रॉम्टिंग बच्चे को दी, तो ये सारी ची तीन एक चार पाँच छे हाँ छे फाइल इप हम लोगों ने बात कर ली च्छटी फाइल यह आपकी हम कहेंगे इनकॉर्परेशन आफ टेक्नलोजी एंड टेलम इन डिफरेंट सेटिंग्स तो यह आप लोगों ने जो फाइल बनाई इसमें क्या क्या लिखा किन चीजों का आप लोगों ने प्रयोग किया यह आपको सारी चीज़े दी गई थी पहले से दे रखा हैं आप लोगों ने क्या असिस्टिव टेक्नलोजी लगाई किन बच्चों पर आप लोगों ने क्या काम किया कैसे किया फाइल में क्या लिखा यही सारी चीज़े आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी यानि कि आपकी जो छे फाइले पहली आपकी ये देन आपकी दूसरी फाइल आपकी ये इन सभ तो ये सारी चीजे क्या है, आपको बिल्कुल अच्छी तरीकी से जो है, वो रटी होनी चाहिए, अच्छे से जहां पर आप लोग किसी भी चीज को बता सकोगे, जो ये लीगल प्रोसेस है वो मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी दिन आप वहां पर क्या करते हो, क्या नहीं कर लेकिन जो ये चीजे आपके साथ चलती है, हो रही है, तो ये चीजे आपको यहापर करना हूँ, जितनी फाल है थी, अच्छे से आप लोग बढ़िया प्रिपेर कर ही ही लिये होंगे, तैयार कर ही लिये होँगे, लिक डाले ही होंगे, तो बस आपको उनके बारे में वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजेगा और चैनल पर पहली बार थे सब्सक्राइब करने के बाद में अलका आप्शन प्रसका लीचेगा धन्यवाद